Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक्सेल में running total कैसे निकालते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक्सेल में एक छोटा सा टेबल बना रखा है। यहाँ पे सीरियल नंबर है, डेज़ है, अमाउंट है और यहाँ पे running total है। तो running total होता क्या है ये मैं बता दूं पहले आपको। अगर मैं यहाँ पे आके इसका सम करूँ तो यहाँ पे इसका हमें टोटल मिल गया, ठीक है, यहाँ पे हमें इसका टोटल मिल गया। अब मैं चाहता हूँ कि ये दोनों जो है जब भी यहाँ पे आए हमारा तो running total हो, यानी कि ये तो जुड़ के आए तो यहाँ पे जैसे संडे है तो संडे को मेरा इतना हुआ, तो संडे से लेके मंडे तक कितना हुआ ये हमारा यहाँ पे आना चाहिए। तो अभी क्या है कि सबका सेपरेट लिखा हुआ है, तो running total मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको, उससे ज़्यादा समझ में आएगा। तो इसके लिए कुछ नहीं करना, इक्वल का साइन लगाना है और सम लिखना है। सम फार्मूला से ही होगा ये। और यहाँ पे ब्रैकेट को खोल के और यहाँ पे इस अमाउंट को लेंगे पहले। इस अमाउंट को लेने के बाद आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ कॉलन प्रेस करना है। शिफ्ट के साथ कॉलन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे रेंज आ जाएगा। तो रेंज हमारा अभी क्या आ रहा है, एम एलेवन से एम एलेवन को ये हमें जो है ऐड करके दिखाएगा। ओके, अब इसे हम करते हैं ब्रैकेट को बंद और कर देते हैं एंटर। तो आप देख सकते हैं अभी एम एलेवन से एम एलेवन का रेंज जो है यहाँ से लेके यहीं तक जोड़ेगा तो हमारा ये यहीं पे आएगा। ओके, अब यहाँ पे हमें एक छोटा सा एक और चेंज करना है। चेंज क्या करना है, इस पर आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं जब पहला वाला एम एलेवन है इसे हम कर देंगे लॉक। लॉक करने के लिए मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। लॉक करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है और एफ फोर प्रेस करना है। एफ फोर जैसे ही प्रेस करेंगे तो इस पर डॉलर का साइन लग जाएगा। डॉलर का साइन लग गया, यानी कि ये हमारा वैल्यू फिक्स हो गया। रेंज हमारा पहला रेंज जो है स्टार्टिंग पॉइंट हमारा फिक्स हो गया, ये हमारा चेंज नहीं होगा। जब भी चेंज होगा तो हमारा इधर वाला चेंज होगा। अब मैं इसे कर देता हूँ एंटर। एंटर करने पे हमारा रिजल्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन जैसे ही मैं इसे खींचूंगा यहाँ से लेके यहाँ तक तो देख सकते हैं हमारा running total यहाँ पे आ रहा है। देख सकते हैं दोनों का टोटल हमारा सेम है। मैं इसे हाईलाइट कर देता हूँ इससे। देख सकते हैं दोनों का टोटल हमारा सेम है, लेकिन इसमें क्या है, जैसे संडे से लेके मंडे तक हमारा कितना था टोटल, इक्कीस हज़ार चालीस रुपये था, ठीक है। ट्यूसडे तक अगर देखा जाए तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ चालीस था। अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं तीनों को मैं सेलेक्ट करता हूँ, तीनों का टोटल यहाँ पे आ रहा है पच्चीस हज़ार पाँच सौ चालीस। अब इसका सम यहाँ पे देख सकते हैं नीचे पच्चीस हज़ार पाँच सौ चालीस। इसी तरह से आगे बढ़ते जाएगा और हमारा running total दिखाता जाएगा। देख सकते हैं कि यानी कि वेडनेसडे तक का हमारा टोटल सेल हमारा इतना था, ठीक है। फ्राइडे तक हमारा टोटल सेल इतना था। अब यहाँ से संडे से सैटरडे तक का टोटल हमारा जो सेल है वो यहाँ तक का है पच चौवन हज़ार दो सौ चालीस।
कितना आसानी से हमने इसे निकाल लिया running total. इसका इस्तेमाल बहुत जगह होता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये एक्सेल का फ़ाइल अगर आपको चाहिए तो हमारे Website www.multicaretechnical.com से वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.